Hello student, welcome all of you. अगर आप कमिंग ईयर के लिए जामिया एंट्रेंस एग्जाम ग्रेजुएशन लेवल की तैयारी करना चाहते हैं, लाइक BBA हो गया, BCom या बी इकोनॉमिक्स है या CUET exam की तैयारी आप करना चाहते हैं, तो इन जनरल जो जामिया के एस्पेरेंट होते हैं उनका माइंडसेट ये होता है कि हमें जामिया और अलीगढ़ के लिए तैयारी करना है। मैक्सिमम वो CUET पे फोकस करते हैं। लेकिन मैं आपसे कहूँगा दो एंट्रेंस एग्जाम आप और ऐड कर लें, आप JIPMAT और IPMAT की तैयारी भी ज़रूर करें साथ में, और सिलेबस के जो पार्ट कॉमन है और उसको आप तैयारी साथ में कर सकते हैं, जो पार्ट कॉमन नहीं है उसमें अलग से लिटिल बिट एफर्ट और लगाना पड़ता है। क्योंकि STAR EDUCATION CENTRE से इसी साल अफान सिद्दीकी ने IPMAT के थ्रू, हालांकि उनका एग्जाम jipmat IPMAT दोनों क्लियर हुआ था, IPMAT के थ्रू IIM Bangalore में एडमिशन लिया है और भी कई एग्जाम उनके क्लियर हुए हैं। अभी उनसे बात करेंगे और आपके दिमाग में कई क्वेरीज होती है कि कैसे हम तैयारी करें, तो चलिए उनसे बात करते हैं अफान सिद्दीकी से। Affan, welcome Star Education Centre में।
Thank you sir.
और आपको बहुत सारे आपके जो जूनियर्स हैं वो जानना चाह रहे थे कि आपने तैयारी कैसे की थी, क्योंकि आपका सिलेक्शन हुआ है कई एग्जाम में। पहले आप ये बताइए कितने फॉर्म्स आपने भरे थे?
इस साल मैंने और 3 या 4 फॉर्म्स भरे थे, जिसमें 3 में सिलेक्शन हुआ मेरा।
जी अच्छा, जामिया का भी फॉर्म आपने डाला था ऑलरेडी, BCom का और BBA का।
जी, BCom का, BBA का, बट सिलेबस चेंज किया, इससे मेरा नहीं हो पाया।
सिलेबस 2 डेज बिफोर चेंज हो गया था, तो इसमें थोड़ा सा इशू आ गया था, फिर भी आपका एग्जाम तो क्लियर था वो,
जी, बट और कोर्सेज जो CUET के थ्रू थे उनमें क्वालिफाई कर लिया।
उन्होंने क्वालिफाई कर लिया था। तो जो प्रेस्टीजियस एग्जाम जो आपने क्लियर किया है IIM Bangalore और IIM बोध गया, उसके बारे में आप बताएं, क्योंकि जामिया यहाँ के जो बच्चे हैं ज़्यादातर जो फोकस करते हैं वो या तो जामिया पे फोकस करते हैं या तो अलीगढ़ में फोकस करते हैं। तो ये एक अलग सा कोर्स है, इसके बारे में जो डिटेल से बताएं, आपने इसकी तैयारी कैसे की थी, कैसे फॉर्म वगैरह पूरी डिटेल आप बताएं, हमारे स्टूडेंट्स को बेनिफिट्स मिलेगा इसका।
मोस्टली IIM में BBA करने के लिए 3 एग्जाम्स होते हैं, 3 या 4 एग्जाम्स होते हैं।
जी
First IPMAT Indore, IPMAT Rohtak, हर IIM का अपना अपना अलग अलग एग्ज़ाम है।
जी, एग्जाम से डेफिनेटली
IIM Bangalore अपना अलग लेता है और एक इंटीग्रेटेड है JIPMAT करके। JIPMAT में IIM Jammu and IIM Bodh Gaya दोनों इंटीग्रेटेड है उसमें, जिसमें IIM Bodh Gaya की ज़्यादा कट ऑफ होती है, IIM Jammu की थोड़ी कम कट ऑफ होती है फीमेल रिजर्वेशन के लिए।
JIPMAT जी, बहुत गया जी, जी जी जी
ये 4 एग्जाम्स हैं जिसमें से 2 क्लियर हो पाए मेरे।
जी, दो क्लियर हो गया। तो पहला तो हर्डल ये रहा होगा, फॉर्म भरने के बाद आपने एंट्रेंस एग्जाम दिया होगा। एंट्रेंस एग्जाम का पैटर्न क्या था? ऑब्जेक्टिव एग्जाम्स होते हैं जनरल इसके, तो कैसे कितने क्या थे, कितने क्वेश्चंस थे, कैसे थे, जामिया से कैसे आपको उसको सिमिलरिटीज लग रही थी?
इन जामिया का जो पहले वाला सिलेबस था 2023 तक, वो काफ़ी सिमिलर था, बट इस साल सारा कॉमर्स सिलेबस चेंज हो चुका है।
23 तक बिल्कुल सिमिलर था।
IPMAT में मोस्टली कैट का सिलेबस पूछते हैं, quants, BARC, LIDR and कुछ कुछ GK भी पूछते हैं किसी किसी पेपर्स में।
LIDR GK भी क्वेश्चन पूछा गया था,
बट मोस्टली क्वांट्स ज़्यादा चैलेंजिंग होता है क्योंकि 12th के ज़्यादा मैथ होते हैं उसमें, अरिथमेटिक्स के अलावा ये काफ़ी फंक्शंस मॉड्यूल्स ज़्यादा उसमें होते हैं।
मैथ्स आते हैं बिल्कुल डेफिनेटली
BARC ज़्यादा चैलेंजिंग होती है, जिसकी वोकैब कमज़ोर है वो काफ़ी डिफ़िकल्टी फेस करता है।
जी। डिफिकल्टी डेफिनेटली फेस करेंगे। इंग्लिश तो एक स्ट्रॉन्ग, मतलब इंग्लिश बेटर होने का एक आपको एडवांटेज तो वहाँ पे मिलता ही है।
जी।
लेकिन आपने जामिया के साथ, जैसे jmi BBA का आपने जो तैयारी की है, आप बेसिकली आपने यहाँ पे तैयारी की है, और मैं आप लोगों को बताना भी चाहूँगा कि जैसे आप लोगों को भी क्यूरियोसिटी होती है कि आप ये जानना चाहते हैं कैसे तैयारी किया, तो इनको मैं ये बता दूँ कि इनका जैसे जामिया में जो है DI का पोर्शन नहीं पूछा जाता, तो इन्होंने MBA students के साथ लग करके काफ़ी अच्छे से DI portion को भी कवर किया। इनका अपना ओन एफर्ट हम कहेंगे। तो कैसे मैनेज किया आपने इसको, तैयारी को?
मोस्टली फर्स्ट प्रायोरिटी मेरी IPMAT ही थी, क्योंकि लास्ट ईयर 12th के बाद मुझे DU Ramjas मिला था, बट मैं सेटिस्फाइड नहीं था उससे, क्योंकि साइंस स्टूडेंट्स को ऑनर्स नहीं मिल सकता है DU में।
IPMAT की। जी जी जी
तो मैंने वो छोड़ के IPMAT के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट करी थी। jmi BBA मेरा बैकअप था, तो इसलिए मैं मोस्टली IPMAT को टाइम देता था और जो कोचिंग में यहाँ पे BBA के लिए पढ़ पाता था वो यहाँ पे पढ़ता था।
जी। हाँ, डेफिनेटली काफ़ी एफर्ट लगा है, तो वो मैंने देखा भी था। तो यानी कि अगर 2023 का सिलेबस अगर हम देखें जामिया का, तो उसके साथ तो ये पूरे सिमिलर होता है। तो इस साल जो बच्चे तैयारी करेंगे उनको क्या टिप्स देना चाहेंगे?
इस साल मोस्टली क्वांट्स पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। अगर क्वांट्स हो जाता है और BARC आधी भी हो जाती है तो LR काफ़ी ईजी आता है, एंड DI भी काफ़ी चैलेंज होती है, बट डिपेंड्स, अलग अलग साल अल्टरनेट ईयर्स पे ईजी टफ ईजी टफ होती है।
ईजी टफ आते रहते हैं।
जी
और इसमें एक चीज़ मैं आप लोगों को और एड ऑन करना चाहूँगा कि अगर आप जहाँ पे भी नेगेटिव मार्किंग है तो जो भी क्वेश्चंस आप करते हैं, क्योंकि जब आप परसेंटाइल कैलकुलेट करते हैं तो नेगेटिव क्वेश्चंस जो है ना काफ़ी एडवर्स इफेक्ट डालता है आपके ऊपर, तो आपको नेगेटिव वाले मतलब क्वेश्चंस गलत ज़्यादा नहीं करने चाहिए। आप कुछ जैसे कैट की बात अगर हम करते हैं, कैट में आप बहुत लिमिटेड क्वेश्चंस करके भी आप अच्छा परसेंटाइल ला सकते हैं अगर आपने गलत नहीं किया है। तो पहला सजेशन तो यही होगा कि आप लोग जो भी सॉल्व करते हैं, नेगेटिव मार्किंग है और जहाँ पे परसेंटाइल कैलकुलेट हो रहा है तो आप गलत करने की कोशिश ना करें। और कोई टिप्स आप देना चाहेंगे जो बच्चों को?
बिल्कुल, स्टार्टिंग तो सिलेबस से ही होती है, तो सिलेबस पहले पहचाने अपना, क्वांट्स पे ज़्यादा ध्यान दें। BARC साथ साथ द हिंदू की आर्टिकल्स बहुत हेल्प करते हैं।
कौन से? हिंदू के आर्टिकल्स हैं
अगर लास्ट टाइम है, प्रेप का टाइम नहीं है, तो वीडियोस भी आते हैं यूट्यूब पे।
जी।
अफजल सर जो थे यहाँ पे, काफ़ी हेल्प करी उन्होंने BARC में वो कैब के लिए।
यस, ओके, जी के तो खैर बहुत हेल्प किया होगा तो
एंड GK तो उनकी बहुत अच्छी थी, GK ने बहुत हेल्प करा है। इंटरव्यू में भी GK का बहुत हेल्प करा है। मोस्टली 12th के बाद वो लोग ज़्यादा पूछते नहीं है कुछ इंटरव्यू में, GK ही थी और जो 12th का सिलेबस था फिजिक्स केमिस्ट्री से क्वेश्चंस थे एंड बिहेवियर पूछ रहे थे ज़्यादातर।
तो पहले आप तो एंट्रेंस एग्जाम में अगर आदमी अगर क्वांट को अच्छे से फोकस कर ले, इंग्लिश अगर बेटर है, जीके पे अगर फोकस कर लेता है तो निकालना आसान होगा।
जी।
और उसके बाद जो आपका इंटरव्यू का जो प्रोसेस था, GDPI वगैरह, वो कैसा गया आपका?
इंटरव्यू के लिए दिल्ली में इंटरव्यू था मेरा, सरिता विहार में। वहाँ जाके काफ़ी नर्वसनेस थी, बट काफ़ी अच्छा माहौल था वहाँ पे, उन्होंने कोऑर्डिनेट करा।
अच्छा। जी। कितने पैनल्स कितने थे वहाँ पे?
4 पैनल्स थे जी।
4 पैनल्स थे। तो कैसे क्वेश्चंस कैसे थे, कुछ ज़रा ब्रीफ बताएंगे? क्योंकि यहाँ के जो जामिया में होता है, जामिया BBA BCom की हम बात करते हैं, ये 100 मार्क्स का होता है पूरा। तो इस 100 मार्क्स में आपको सिर्फ आपको एंट्रेंस एग्जाम आपने दिया और उसके बाद आपका लिस्ट में अगर नाम आ जाता है, अगर आपने 60 क्वेश्चंस कर लिया तो आसानी के साथ नाम भी आ जाता है, फिर कोई इंटरव्यू नहीं होता। अगर हम IPMAT की अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पे एंट्रेंस एग्जाम के बाद आपको GD and PI भी फेस करना होता है, तो उसके बारे में जैसे ब्रीफ बता दें बच्चों को, थोड़ा सा प्रिपेयर करना है पहले से ही।
स्पेशली JIPMAT में जिसमें IIM Bodhgaya integrated है, उसमें तो इंटरव्यू नहीं है, बस आप कट ऑफ क्लियर करें एंड आपका एडमिशन हो जाता है। लेकिन IIM Bangalore में 60 क्वेश्चंस आते हैं, 240 मार्क्स का पेपर होता है, 60 मार्क्स इंटरव्यू के लिए वो लोग लेते हैं। तो 240 मार्क्स में मैंने 160 स्कोर करा था, उस वो लिस्ट हमें मिली थी, लेकिन आफ्टर इंटरव्यू कोई लिस्ट नहीं आती है, सीधे ऑफर लेटर वालों सेंड करते हैं।
160 very good.
तो फाइनल स्कोर क्या था ये IIM Bangalore कभी दिखाता नहीं है।
दिखाता नहीं है। तो मतलब ओवरऑल जो आपका वहाँ पे आपका क्या मतलब इंटरव्यू प्रोसेस था, सिर्फ आपका मतलब पर्सनल इंटरव्यू हुआ, फिर GD भी हुआ, सिर्फ इंटरव्यू हुआ, 4 पैनल्स थे।
बस इंटरव्यू लिया उन लोगों ने, 4 पैनल से पहले जो थे उन्होंने इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करा, फिर कुछ जीके से क्वेश्चन पूछा जो मेरा स्टेट है उससे उन्होंने जीके का क्वेश्चन पूछा, फिर बैकग्राउंड पूछा, साइंस बैकग्राउंड, उससे एक दो क्वेश्चन आए।
हाँ।
फेवरेट मेरा बायो था तो बायो से और काफ़ी क्वेश्चन पूछे, फिर मोस्टली जीके से ही रैप अप करके उन्होंने बिहेवियर देखा एंड ख़त्म कर दिया इंटरव्यू।
ओके।
10 से 15 मिनट का इंटरव्यू।
एक चीज़ और है कि हम लोग इंटरव्यू को भी जो है हिंदी में रिकॉर्ड कर रहे हैं कि ज़्यादातर बच्चों का क्या होता है, जो हमारे जो बच्चे स्टूडेंट्स आते हैं बिहार से आते हैं या तो यूपी से आते हैं, तो उनकी जो लैंग्वेज कम्युनिकेशन जो होती है वो हिंदी ही होती है ज़्यादातर बच्चे। तो वहाँ पे जो आपका इंटरव्यू हुआ था वो कम्युनिकेशन लैंग्वेज इंग्लिश है या हिंदी, किसमें आपने इंटरव्यू दिया था?
प्रेफरेबल तो इंग्लिश होती है, बट अगर आप बीच में हिंदी यूज़ भी कर रहे हैं तो वैसा कुछ रिएक्शन नहीं आता है उनका, बट प्रेफरेबल mostly English होती है।
रिएक्शन नहीं होता है, ओवरऑल इंग्लिश होती है। तो हम मतलब आप कंफर्टेबल थे बात करने में, कोई इशू तो नहीं आया?
मैंने तैयारी करी थी, मैं वर्ड्स धीरे धीरे यूज़ कर रहा था ताकि ज़्यादा जल्दी से वर्ड्स मेरे माइंड में <laughs> प्रॉब्लम होती है आने में, तो इसलिए
यूज़ कर रहे थे माइंड में। तो कितने क्वेश्चन पूछे थे आपसे और कितने आपने रिप्लाई किए?
मोस्टली जो मेरे बैकग्राउंड से पूछे गए थे, साइंस बैकग्राउंड से, बायो वाले मैंने सारे आंसर करे थे, जीके में एक दो नहीं कर पाया था एंड बाकी सब सही गया था।
बाकी आपने ठीक है। तो ओवरऑल ये है कि अगर आप CUET के लिए CUET से कैसे मैच करेंगे आप, CUET का सिलेबस इससे कितना परसेंट मैच कर रहा है?
CUET general test जो होता है वो काफ़ी सिमिलर होता है।
काफ़ी सिमिलर होता है।
अगर आप IPMAT का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो जनरल टेस्ट बिल्कुल ईजी है आपके लिए। तो 50 मार्क्स के पेपर में 150 तो ईजिली आ जाते हैं उसमें बिना पढ़े भी उसके लिए। एंड बाकी सब तो 12th के सब्जेक्ट्स होते हैं, तो 12th के बाद वो भी ईजी होते हैं। CUET mostly easy होता है कंपैरेटिवली, तो उसके लिए 12th बहुत है, अगर 12th भी अच्छे से कर लेते हैं।
क्योंकि जामिया में इस बार तो सिलेबस जो चेंज कर दिया गया है। देखिए नेक्स्ट ईयर यानी कि 2025 का कैसा आता है सिलेबस, क्योंकि लास्ट ईयर तो I think 1 week पहले ही चेंज किया था, तो जो पहले का सिलेबस है वो तो 100% मैच करता है। यानी कि CUET तैयारी करना हो किसी को, ठीक है, उसके बाद जो है इसके लिए अगर आप जा रहा है CUET के साथ जामिया को तैयारी कर रहा है, उसके बाद IPMAT को तैयारी कर रहा है, jipmat को कर रहा है, तो उसको कैसे कंबाइन कर रही है, क्या चीज़ें अलग से पढ़नी पड़ेगी?
एक साथ क्वांट्स, LIDR, VARC तो एक साथ सब में निकल जाती है।
तो एक साथ पढ़
थोड़ा सा एफर्ट 12th के पेपर्स के लिए देना पड़ता है लास्ट में CUET के टाइम पे।
CUET के लिए।
एंड जामिया में थोड़ी सी GK थोड़ी हाई वेटेज होती है, तो GK के लिए अलग से पढ़ना होता है।
जी जी।
एंड करंट अफेयर्स तो सब में एक बराबर ही पूछते हैं।
करंट अफेयर्स तो खैर हम लोग ने प्रोवाइड भी किया था अच्छी तरह से। करंट अफेयर्स तो मंथली जो दिया गया था उससे I think तो बिल्कुल उसका बेनिफिट्स मिल लगा, हेल्प मिल गई थी करंट अफेयर्स से।
ji, काफ़ी हेल्प करा था, मैंने उसी से पढ़ा था, काफ़ी हेल्प करा था, मैंने अलग से नहीं करेगा कुछ।
तो हाँ, करंट अफेयर्स तो खैर काफ़ी अच्छा हम लोगों का कलेक्शन ऊपर से हो भी जाता है। अब हमने क्योंकि कई बच्चों को कॉल भी किया था और कुछ बच्चे ऐसे हैं कि जो दूर से आ नहीं सकते हैं, तो उनकी कुछ क्वायरीज है, तो सारिम या देव आपकी कुछ क्वायरीज है तो आप पूछना चाहते हैं तो आप पूछ सकते हैं।
आप डिस्ट्रैक्शन कैसे कम कर रहे हैं?
डिस्ट्रैक्शन बीच में ऑब्वियसली होती है, बट सोशल मीडिया अनइंस्टॉल करना पड़ता है फ़ोन से, लिमिट्स लगानी होती है। मोस्टली मैंने 1 घंटे की लिमिट लगाई थी कि अगर स्क्रॉल कर भी रहा हूँ तो 1 घंटे से ज़्यादा वो खुद से बंद हो जाता था। एंड एक रूटीन फॉलो करनी होती है, बीच बीच में रूटीन फॉलो नहीं हो पाती है, लेकिन जैसे अनफॉलो हो रही है तो नई रूटीन बना के फिर से उसको रैप अप करना पड़ता है। एंड डेली टारगेट्स रखने बहुत ज़रूरी है।
और आप एक बार रूटीन बता दीजिए, सुबह से लेकर रात तक आपका क्या होता था?
आप ये माइक लगा लीजिए, आप अपने क्वेश्चंस को पूछे तो ऑडियंस भी आप सुन और स्टूडेंट्स को। जी बताइए क्या क्वेश्चन
आपका रूटीन क्या रहता था सुबह से लेकर रात तक का प्रिपरेशन टाइम?
सुबह से कोचिंग होती थी तो 9 बजे से मैं यहाँ पे आता था, 9 बजे से 2 बजे तक यहाँ पे कोचिंग होती थी। फिर मैं लाइब्रेरी जाता था, लाइब्रेरी जाके मोस्टली IPMAT की प्रिपरेशन होती थी 7 या 8 बजे तक, बीच बीच में ब्रेक्स भी लेता था आधे आधे घंटे के। फिर रात में डिनर के बाद मैं जामिया के लिए थोड़ा GK पढ़ता था एंड लास्ट में क्वांट्स करके फिर हो जाता था। क्वांट्स मैंने 2 टाइम करे हैं, VARC LIDR एक एक टाइम, एंड जामिया के लिए अलग से 1 घंटा मैंने रखा था।
बस यही।
और तुम्हारा कोई क्वेश्चन है, कुछ भी पूछना चाहते हो पूछ सकते हो, कोई क्वायरीज है आपके दिमाग में, कुछ भी दिमाग में चल रहा है तो आप पूछ सकते हो। और कोई फाइनल टिप्स अफान देना चाहोगे बच्चों को? क्योंकि
फाइनल टिप्स, ऑब्वियसली स्टेप्स में पढ़ाई करनी होती है, तो फर्स्ट स्टेप ऑब्वियसली सिलेबस होता है। सिलेबस के बाद रूटीन बनाइए, डेली टारगेट्स रखिए कि इतने चैप्टर एक दिन में कर लेना है। एक स्टेप, फर्स्ट स्टेप में पहले अपना सिलेबस कंप्लीट कर लीजिए, एक इंसाइट मिल जाएगा सिलेबस का, उसके बाद उससे रिवीजन स्टार्ट कीजिए। प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है क्वांट्स के लिए, स्पेशली 2 स्लॉट्स रखने बहुत ज़रूरी है, एक तो अरिथमेटिक्स वाला, एक हायर मैथ्स वाला, एंड VARC and LIDR के एक स्लॉट्स काफ़ी है। GK बहुत इंपॉर्टेंट है
sectional test और mock test जो सेंटर पे दिया था वो आपके लिए कुछ बेनिफिशियल हुआ था?
जी, काफ़ी बेनिफिशियल थे। GK के जो भी क्वेश्चंस थे काफ़ी स्टार्टिंग में बेसिक से लेके हाई टेक जो गए थे तो उससे काफ़ी हेल्प मिली थी जी। और करंट अफेयर्स तो काफ़ी सिमिलर मिले और learning
सिमिलर मिल What about quant और रीजनिंग का सेक्शन कैसे कुछ हेल्प कर रहा था कि उसे और लेवल हाई बढ़ाना पड़ा,
क्वांट अरिथमेटिक्स में काफ़ी हेल्प कराता है, एक इंसाइट मिल जाता है कि क्वेश्चन टैकल कैसे करना है, तो बिल्कुल हेल्प करता है वो।
कैसे कैसे करना है? तो जो न्यू कॉमर्स है उनके लिए हम यही कहना चाहेंगे कि आप जो भी तैयारी करते हैं पहले आप सिलेबस को एनालाइज करें और ईमानदारी के साथ मेहनत करें और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से आप दूर रहें, लाइक टाइम को आप मैनेज करें, ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई करें। अच्छा, एक चीज़ और है कि जैसे कुछ बच्चे 12th class में होते हैं तो वो कैसे मैनेज करें, 12th के साथ साथ क्या मैनेज कर सकते हैं बच्चे?
12 के साथ मैनेज कर सकते हैं, 1-2 घंटे तो निकल ही जाते हैं उसमें।
सेंटर से उनका जो सिलेक्शन हुआ था हम लोगों को बहुत ज़्यादा खुशी हुई और ये चीज़ एक मैसेज देना था यहाँ के स्टूडेंट्स को कि ज़्यादातर बच्चे जो फोकस करते हैं सिर्फ जामिया और amu पे करते हैं, तो आप जो है IPMAT, jipmat को भी इंक्लूड कर सकते हैं और CUET के भी। तो आपके पास क्या होता है ना कि ज़्यादा ऑप्शंस हो जाते हैं और सिलेबस को बस कंबाइन करना है, तैयारी करना है। I think little bit थोड़ा ही बहुत डिफरेंस होता है, बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस नहीं होते।
जी सर, स्टेप्स में तैयारी करना बहुत ज़रूरी है।
स्टेप में तैयारी करना बहुत ज़रूरी है और sectional tests और Mocks पे बहुत ज़्यादा आप लोग ध्यान दें। जितना ज़्यादा आप टेस्ट देंगे, टेस्ट को स्कोर को, और टेस्ट आपका ऐसा होना चाहिए मेरे हिसाब से कि आपका जो एग्जाम्स हुआ था वो कंप्यूटर बेस्ड था या मैनुअली था?
कंप्यूटर बेसिस है, जामिया को हटा के सारे कंप्यूटर बेसिस।
कंप्यूटर बेस्ड था, मुझे पता था, मैंने इसलिए, हाँ कंप्यूटर बेस्ड है, मैंने इसलिए पूछा क्योंकि बहुत सारे बच्चे जो होते हैं ना offline test prefer करते हैं, सर मुझे कॉपी में दिया जाए, हमको उस पर सॉरी पेपर में दिया जाए, offline हम करें। लेकिन offline में क्या होता है ना कि आपका इवोल्यूशन बेटर वे पे नहीं होता, लाइक नेगेटिव मार्किंग कैसे वर्क कर रही है, ये सब सारी चीज़ें नहीं होती। तो आप कंप्यूटर बेस्ड आप टेस्ट दें और टेस्ट पे अच्छी तरह से आप फोकस हो, और जब टेस्ट आप सबमिट करते हैं तो उसको देखें कि नेगेटिव मार्किंग के बाद आपका स्कोर क्या आ रहा है। ज़्यादातर आप जब स्कोर जब चेक करते हैं तो ये नहीं कि अगर उसमें नेगेटिव मार्किंग वर्क नहीं कर रहा है तो फिर आपका टेस्ट देने का कोई फ़ायदा नहीं। परसेंटेज और परसेंटाइल दोनों पे आप ध्यान रखें। तो I think और कुछ अगर बताना चाहें बता दें,
जी सर बिल्कुल, फिर से स्टेप्स में तैयारी करना बहुत ज़रूरी है। First step obviously syllabus, second step syllabus complete करना होता है।
बहुत ज़रूरी है।
आप प्रेशर ना लें कि मुझे याद नहीं हो रहा है या फिर कुछ नहीं हो रहा है। एक बार सिलेबस कंप्लीट हो जाए, सेकंड स्टेप में आप याद करना शुरू करें, प्रैक्टिस करना शुरू करें, एक अच्छा शॉर्ट नोट्स बनाना स्टार्ट करें जो लास्ट में आपको हेल्प करे।
अपनी ओन नोट्स खुद से जो बनाते हैं वो काफ़ी हेल्पफुल होती है।
जी।
तो thank you so much. और भी कोई क्वेरीज है तो आप कमेंट करें और कमेंट का रिप्लाई हम लोग भी करेंगे, हमारे फैकल्टी मेंबर है या अफान को भी क्वेश्चन दे दिया जाएगा, उसका आंसर क्या वो पूरी तरह से ऑनेस्टली रिप्लाई करेंगे। और ये सारी चीज़ें जो बताई गई हैं वो ऑनेस्टली बताया गया है, किसी भी तरह का अफान के ऊपर भी प्रेशर नहीं था कि आपको ये कहना है या वो कहना है। ये जो वीडियो हम लोगों ने रिकॉर्ड किया ये एक ऑनेस्टली और जेन्युइन पूरा आपका इंटरव्यू है। तो thank you so much for watching us, thank you.